हम सभी ने रोज फल खाने के असंख्य स्वास्थ्य लाभों के बारे में सुना है। वजन कम करने में मदद करने के लिए विटामिन और खनिजों का एक अच्छा स्रोत होने से फ्रूट्स आपके समग्र स्वास्थ्य के लिए सुपर फायदेमंद हैं। हालाँकि यह महत्वपूर्ण है कि आप इसके लाभों का अधिक फायदा लेने का सही समय पर इन्हें खाएँ। यह सिफारिश की जाती है कि आप सुबह सबसे पहले फल खाएँ या भोजन के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद फल खाएँ। खाना खाने के तुरंत बाद पानी न पिएँ क्योंकि यह भोजन के पाचन को धीमा कर सकता है और पाचन संबंधी अन्य समस्याओं का कारण बन सकता है। फल खाने के बाद पानी क्यों नहीं पीना चाहिए? फल खाने के बाद pani peene ke nuksan पेट में ऐंठन और पेट फूलना। फलों में चीनी और यीस्ट की एक बड़ी मात्रा होती है और फलों को खाने के तुरंत बाद पानी का सेवन करने से पेट में एसिड की मात्रा कम हो जाती है। यह एक ऐसा वातावरण बनाता है जहाँ खमीर पनप सकता है और कार्बन डाइऑक्साइड और अल्कोहल के उत्पादन को बढ़ा सकता है, जिससे पेट में गैस बन सकती है या पेट फूल भी सकता है। फल खाने के बाद पानी पीना पीएच स्तर को बाधित करता है। विशेष रूप से तरबूज, खरबूजा, ककड़ी, संतरा और स्ट्रॉबेरी जैसे उच्च पानी की मात्रा वाले फलों को खाने के बाद पानी का सेवन पाचन तंत्र के पीएच स्तर, अम्लता या क्षारीयता के सही स्तर को इनबैलेंस करता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि जिन फलों में पानी की मात्रा अधिक होती है वे आपके पेट को कम अम्लीय बनाकर पीएच स्तर को परेशान कर सकते हैं। फल खाने के बाद पानी पीना पाचन को धीमा करता है। फल खाने के बाद पानी पीने से बचें या परहेज करें क्योंकि इससे पेट में भोजन अवशोषण और पाचन प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न होती है। यही कारण है कि कुछ लोग फल का सेवन करने के बाद बेचैनी का अनुभव करते हैं। यह अनुशंसा की जाती है कि फल खाने के कम से कम एक घंटे बाद आपको पानी पीना चाहिए। गैस्ट्रिक रस को पतला करता है फल खाने के तुरंत बाद पानी पीना। विशेषज्ञों का सुझाव है कि आप फल खाने के एक घंटे बाद पानी का सेवन करें। ऐसा इसलिए है क्योंकि भोजन के तुरंत बाद पानी गैस्ट्रिक जूस और पाचन के लिए आवश्यक पाचन एंजाइमों को पतला करता है। गैस्ट्रिक जूस की कमी से पाचन एंजाइमों का स्राव कम होता है जो बदले में हॉटबर्न और एसिडिटी पैदा कर सकता है। फल खाने के बाद पानी पीने का नुकसान शरीर के रक्त शर्करा के स्तर को बढ़ाता है। जैसा कि हमने पहले बताया था कि फलों का सेवन करने के बाद पानी पीने से पाचन प्रक्रिया धीमी हो जाती है, जिसके कारण पाचन सिस्टम में बहुत सारा अपच खाना बचा जाता है। यह वसा में परिवर्तित हो जाता है और इंसुलिन में वृद्धि का कारण बनता है, जो बदले में शरीर के रक्त शर्करा के स्तर को बढ़ा सकता है और बाद में मधुमेह और मोटापे का कारण बन सकता है।
अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।